हेलो दोस्तों तो स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bajaj finserv के शेयर्स के बारे में। ठीक है, bajaj finserv ये है फाइनेंशियल सर्विसेज देता है। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे bajaj finserv के शेयर्स के बारे में। ठीक है, इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने bajaj finserv में इन्वेस्ट किया है, आपने इसके शेयर्स को बाय किया है या होल्ड करके रखे हैं, तो क्या आपको इसके शेयर्स को होल्ड करके रखना चाहिए या सेल कर देना चाहिए? या अगर आप इसके शेयर्स को बाय करने के बारे में सोच रहे हैं तो क्या आपको बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? आपको सारे जानकारियाँ इस वीडियो में मिल जाएगी, तो बने रहिए शुरू से लेकर लास्ट तक। चलिए शुरू करते हैं। bajaj finserv, इसके अभी एक शेयर का प्राइस है एक हज़ार आठ सौ रुपये सत्तर पैसा। ठीक है, आप यहाँ पे देख पाएंगे। ठीक है, अगर इसके रिटर्न्स के बारे में बात करें, वन डे यानी चार नवंबर दो हज़ार बाईस का जो रिटर्न्स था bajaj finserv का, आप देख पाएंगे plus seven seven point two zero यानी four point four eight percent का रिटर्न दिया है वन डे में, यानी चार नवंबर को। ठीक है, अगर वन वीक का हम रिटर्न्स देखें bajaj finserv का, तो आप देख पाएंगे प्लस में रहा है plus one three five point six five यानी eight point one five percent one week में। अगर हम वन मंथ का रिटर्न देखें bajaj finserv का, तो आप देख पाएंगे वन मंथ में प्लस में रहा है plus nine two point six five यानी five point four two percent one month में। अगर हम वन ईयर का रिटर्न्स देखें bajaj finserv का, तो आप देख पाएंगे वन ईयर्स में भी प्लस में ही रहा है plus three five point six one यानी two point zero two percent one year में। अगर हम फाइव इयर्स का रिटर्न्स देखें bajaj finserv का, तो आप देख पाएंगे फाइव इयर्स में भी प्लस में ही रहा है plus one two nine seven point seven zero यानी two five seven point nine nine percent five years में। ऑल अगर हम अभी तक का रिटर्न देखें bajaj finserv का, तो आप देख पाएंगे plus one seven four one point seven five यानी two nine five four point seven three percent का रिटर्न दिया है bajaj finserv ने अभी तक। ठीक है, अब चलिए हम इसके परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं। ठीक है, लेकिन उससे पहले आपको थोड़ी और जानकारी दे दें। आप यहाँ पे अगर देख पाएंगे तो छब्बीस मई दो हज़ार आठ को जो bajaj finserv का एक शेयर का प्राइस था वो पैंतालीस रुपये संतानवे पैसा था। ठीक है, जो कि आज फ़िलहाल करंट डेट नौ सितंबर दो हज़ार बाईस को bajaj finserv का एक शेयर का प्राइस हो गया एक हज़ार आठ सौ रुपये सत्तर पैसा। आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे, तो आप समझ पाएंगे कि दो हज़ार आठ से लेके दो हज़ार बाईस तक कितना प्रगति किया है bajaj finserv. ठीक है, अब चलिए हम इसके परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं। टुडे हाई यानी चार नवंबर का अगर हाई प्राइस देखा जाए bajaj finserv के शेयर्स का, तो आप देख पाएंगे अठारह सौ पाँच रुपये है। अगर लो प्राइस देखा जाए तो आप देख पाएंगे एक हज़ार सात सौ इक्कीस रुपये पाँच पैसा चार नवंबर का। ठीक है, अगर फिफ्टी टू वीक का हाई प्राइस देखा जाए bajaj finserv के एक शेयर का, तो आप देख पाएंगे एक हज़ार आठ सौ बासठ रुपये दस पैसा और जो fifty two week low price था वो था एक हज़ार बहत्तर रुपये बहत्तर पैसा।
ठीक है, अगर अगर हम वैल्यूम देखें bajaj finserv का तो वैल्यूम है हम six nine eight one two four two का। ठीक है, प्रीवियस क्लोजर प्राइस है एक हज़ार सात सौ तेईस रुपये पचास पैसा, ओपन हुआ था एक हज़ार सात सौ बाईस रुपये नब्बे पैसे पे। ठीक है, अगर अपर सर्किट देखें हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये पचहत्तर पैसा और लोअर सर्किट एक हज़ार छः सौ बीस रुपये पैंसठ पैसा। ठीक है, तो हमने परफॉर्मेंस चेक कर लिया bajaj finserv का। अब चलिए एक्सपर्ट रेटिंग देखते हैं। अगर हम एक्सपर्ट रेटिंग 70% का रेटिंग है, ठीक है, यानी बाई करने वाले 70% लोग हैं, होल्ड करने वाले 10% हैं और सेल करने वाले 20% हैं। ठीक है, अब चलिए फंडामेंटल चेक करते हैं bajaj finserv का। अगर हम फंडामेंटल देखें bajaj finserv का तो आप देख पाएंगे इसका मार्केट कैप है दो लाख चौहत्तर हज़ार इक्यासी करोड़ का। ठीक है, आर ओ ई है one one point nine eight percent, P E ratio five zero point one six, E P S three four point three six, P V ratio six point eight one, dividend zero point zero two percent, industry P E one four point zero two, book value two six six point five nine, debt to equity four point two two और फेस वैल्यू 1। ठीक है, तो फंडामेंटल में आप market cap, R O E, P E ratio, E P S, P B ratio, dividend, industry P E, book value, debt to equity और फेस वैल्यू आप देख पाएंगे क्लियरली। ठीक है, अब चलिए हम bajaj finserv का फाइनेंशियल चेक करते हैं। फाइनेंशियल में हम चेक करेंगे रेवेन्यू, प्रॉफिट और नेटवर्थ। अगर आपने किसी भी कंपनी का रेवेन्यू, प्रॉफिट और नेटवर्थ देख लिया तो आप ये समझ पाएंगे आसानी से कि आपको इसके कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो चलिए हम चेक करते हैं bajaj finserv का। ठीक है, अगर हम bajaj finserv का रेवेन्यू देखें तो 2018 में जो रेवेन्यू था वो था बत्तीस हज़ार पाँच सौ उनसठ करोड़ का, 2019 में बयालीस हज़ार छः सौ करोड़ का, 2020 में चौवन हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ का। ठीक है, 2021 में साठ हज़ार पाँच सौ सतासी करोड़ का और 2022 में अड़सठ हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़ का। ठीक है, अगर हम bajaj finserv का रेवेन्यू देखें तो आप देख पाएंगे पिछले पाँच साल में लगातार बढ़ता ही गया है bajaj finserv का रेवेन्यू। ठीक है, अगर चलिए अब हम प्रॉफिट देखते हैं। अगर हम प्रॉफिट देखें bajaj finserv का तो आप देख पाएंगे 2018 में जो प्रॉफिट था वो था 2650 करोड़ का, 2019 में 3219 करोड़ का, 2020 में तीन हज़ार तीन सौ उनहत्तर करोड़ का, 2021 में 4470 करोड़ का और 2022 में चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन करोड़ का। ठीक है, अगर हम प्रॉफिट भी देखें bajaj finserv का तो पिछले पाँच साल में लगातार बढ़ता ही गया है। ठीक है, अब चलिए हम नेटवर्थ चेक करते हैं। अगर हम नेटवर्थ देखें bajaj finserv का तो आप देख पाएंगे 2018 में जो नेटवर्थ था वो था बीस हज़ार चार सौ तिरासी करोड़ का, 2019 में तेईस हज़ार सात सौ छाछठ करोड़ का, 2020 में इकतीस हज़ार तीन सौ एक करोड़ का, 2021 में पैंतीस हज़ार आठ सौ तीस करोड़ का और 2022 में चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस करोड़ का। ठीक है, अगर हम bajaj finserv का नेटवर्थ भी देखते हैं तो पिछले पाँच सालों का डाटा देखने से हमें ये समझ में आता है कि पिछले पाँच सालों में bajaj finserv का नेटवर्थ भी लगातार बढ़ता ही गया है। ठीक है, तो bajaj finserv का रेवेन्यू, प्रॉफिट और नेटवर्थ तीनों लगातार बढ़ता ही गया है। पिछले पाँच सालों के डाटा देखने से हमें ये पता चलता है। ठीक है, तो आप यहीं पे समझ जाएंगे कि आपको bajaj finserv का शेयर बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या अगर आपने बाय किया है तो उसे होल्ड करके रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। ठीक है, मैं अपना सजेशन आगे दूंगा। चलिए थोड़ी और जानकारी इसके बारे में लेते हैं। ठीक है, तो हम कंपनी के बारे में जानते हैं। अगर हम पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन देखें तो bajaj finserv लिमिटेड है। इसके MD and CEO Shri Sanjeev Nayan Bajaj हैं, फाउंडेड इन 2007 और NSE symbol bajaj finserv. ठीक है, तो हमने bajaj finserv का कंपनी के बारे में देखा जो थोड़ी जानकारी दी हुई थी। ठीक है, यानी इसका संस्थापना कब हुआ था, इसके एमडी एंड सीईओ कौन है और एनएसई सिंबल क्या है। ठीक है, हमने bajaj finserv का रेवेन्यू, प्रॉफिट और नेटवर्थ चेक किया। ठीक है, फंडामेंटल्स देखा, एक्सपर्ट रेटिंग देखे, परफॉर्मेंस देखा। ठीक है, तो सारी डिटेल देखने के बाद आपको भी समझ में आ गया होगा कि आपको bajaj finserv का शेयर बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ठीक है, उससे पहले मैं आपको बता दूं, आ, मैं अगर रिकमेंड करूं आपको तो bajaj finserv का आप शेयर बाय कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि आपने देखा कि पिछले पाँच सालों में इसका नेटवर्थ हो, रेवेन्यू हो या प्रॉफिट हो, बढ़ता ही गया है। ठीक है, सिंपल सा फंडा है, अगर आपने किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट किया तो आपको उसे होल्ड करके रखना चाहिए लंबे समय तक। ठीक है, आप लॉन्ग टर्म के बारे में सोचिए, शॉर्ट टर्म के बारे में मत सोचिए। ठीक है, अगर आप इन सोचते हैं कि इन्वेस्ट करके आप अच्छा खासा पैसा बना ले तो आपको लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना चाहिए, शॉर्ट टर्म के बारे में नहीं। ठीक है, तो I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day, good bye.